नमस्कार, VKBNews के इस खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। नवाब मलिक ने फिर बम फोड़ा है। अब उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस पर निशाना साधा है और एक तस्वीर शेयर की है, जिसमें अमृता फडणवीस के साथ ड्रग पेडलर जयदीप चंदूलाल राणा दिखाई पड़ रहा है। उधर महाविकास आघाड़ी सरकार में कांग्रेस विधायक दल के नेता और राज्य के राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की जमकर तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि महाविकास आघाड़ी सरकार को मजबूती के साथ टिकाए रखने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। इस बीच कोरोना वैक्सीन की दो डोज लेने के बाद 14 दिन की अवधि पूरी कर चुके लोगों को मुंबई लोकल के लिए सिंगल टिकट मिलने लगे हैं। तो नौसेना को एक और घातक युद्धपोत मिल गया है। मुंबई के मझगांव डॉक में निर्मित युद्धपोत विशाखापट्टनम को सभी ट्रायल के बाद नौसेना को सौंप दिया गया है। दूसरी तरफ महाराष्ट्र विधान परिषद में कांग्रेस के सदस्य रहे शरद रणपिसे के निधन से रिक्त हुई सीट पर उपचुनाव 29 नवंबर को होगा। भारत निर्वाचन आयोग ने इसकी घोषणा की है। प्रदेश के इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। नवाब मलिक ने अब महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस पर निशाना साधा है। मलिक ने एक फोटो शेयर करते हुए ये सवाल उठाया है कि आखिर बीजेपी और ड्रग पेडलर का क्या कनेक्शन है। फोटो में अमृता फडणवीस के साथ ड्रग पेडलर जयदीप चंदूलाल राणा भी दिखाई पड़ रहा है, जिसे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जून 2021 को गिरफ्तार किया था। फिलहाल ये जेल में है। नवाब मलिक ने कहा कि जयदीप राणा और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के घनिष्ठ रिश्ते हैं। देवेंद्र फडणवीस की पत्नी ने बीजेपी सरकार के कार्यकाल के दौरान जिस रिवर सॉन्ग को बनाया था, उसमें खुद देवेंद्र फडणवीस और तत्कालीन वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने अभिनय भी किया था। इसमें सबसे अहम बात यह है कि इस गाने का फाइनेंस हेड जयदीप राणा ही था। नवाब मलिक ने एक और व्यक्ति का नाम लिया, जिसके संबंध सीधे तौर पर पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के साथ है। मलिक के मुताबिक इस व्यक्ति का नाम नीरज गुंडे है। मलिक ने फडणवीस पर आरोप लगाते हुए कहा कि नीरज गुंडे महाराष्ट्र की तत्कालीन बीजेपी सरकार में तबादलों को करवाने का काम करता था। देवेंद्र फडणवीस के बंगले पर आने जाने की उसको पूरी आजादी थी। खुद देवेंद्र फडणवीस भी उसके घर पर अक्सर शाम को जाकर बैठते थे। महाविकास आघाड़ी सरकार में कांग्रेस विधायक दल के नेता और राज्य के राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात ने कहा है कि महाविकास आघाड़ी सरकार को मजबूती के साथ टिकाए रखने में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की महत्वपूर्ण भूमिका है। वह सबकी समस्याएं सुनकर उचित निर्णय लेने वाले नेता हैं और सबको साथ लेकर चलते हैं। कोरोना महामारी के संकट काल में उन्होंने जितनी समझदारी, धैर्य और मजबूती के साथ फैसले लिए हैं, वह काबिले तारीफ है। यही कारण है कि कोरोना काल में बेहतरीन नेतृत्व के लिए उद्धव ठाकरे देश में अव्वल मुख्यमंत्री साबित हुए हैं। थोरात रविवार को दंडकारण्य अभियान के सोलहवें सम्मेलन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में तीन दलों की महाविकास आघाड़ी सरकार को सफलतापूर्वक संचालित करने में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के स्वभाव की बहुत बड़ी भूमिका है।
हालांकि सरकार को गिराने के लिए पहले ही दिन से लगातार कोशिश हो रही है। कुछ लोग तो हाथ धोकर पीछे पड़े हैं, कुछ लोग दिन में भी सरकार गिराने का ख्वाब देखते रहते हैं। लेकिन उद्धव ठाकरे के नेतृत्व में सरकार मजबूती से अपना काम कर रही है और ऐसे लोगों के ख्वाब कभी पूरे नहीं होंगे। कोरोना वैक्सीन की दो डोज लेने के बाद चौदह दिन की अवधि पूरी कर चुके लोगों को मुंबई लोकल के लिए सिंगल टिकट मिलने लगे हैं। करीब 19 महीने से मुंबई लोकल पहले की तरह से नहीं चल रही थी। जिन लोकल ट्रेनों में रोज करीब 80 लाख लोग यात्रा करते थे, उनमें हाल ही के दिनों में ये संख्या 50 लाख तक पहुंच पाई थी। लोकल ट्रेनों में आम लोगों को टिकट खरीदने के लिए राज्य सरकार की शर्तों को पूरा करना होता है। दूसरी ओर रेलवे ने भी लंबी दूरी की ट्रेनों में अनारक्षित टिकट और प्लेटफॉर्म टिकट देने जैसी प्रक्रियाओं को शुरू कर दिया है। हाल ही में चुनिंदा रूट पर लंबी ट्रेनों की ट्रेनों में सीजन टिकट देने की भी शुरुआत हुई है। लोकल ट्रेनों में कम यात्रियों के सफर करने के कारण रेलवे को नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। सिंगल टिकट नहीं मिलने के कारण रोज लाखों लोग मजबूरन बेटिकट सफर करने को मजबूर थे। राज्य सरकार की ओर से सिंगल टिकट की मंजूरी देने वाले पत्र में लिखा है कि लाखों यात्री बेटिकट चल रहे हैं, जिससे रेलवे को भी नुकसान हो रहा है, जबकि इससे संक्रमण का खतरा और बढ़ सकता है। सागरीय सीमा की सुरक्षा के लिए नौसेना को एक और घातक युद्धपोत मिल गया है। मुंबई के मझगांव डॉक में निर्मित युद्धपोत विशाखापट्टनम को सभी ट्रायल के बाद नौसेना को सौंप दिया गया है। सेना के सूत्रों ने बताया कि इससे हमारी ताकत में और भी इजाफा हुआ है। अत्याधुनिक घातक हथियारों से लैस विशाखापट्टनम का पिछले वर्ष से ट्रायल चल रहा है। गहरे सागर समेत सभी हथियारों के टेस्ट में ये युद्धपोत खरा उतरा है और जल्द ही इसे नौसेना के बेड़े में शामिल किया जाएगा। भारतीय सेना के प्रोजेक्ट 15बी के तहत विशाखापट्टनम का निर्माण किया गया है। 2015 के करीब पहले बार इसे पानी में उतारा गया था। अत्याधुनिक तकनीक एवं घातक हथियारों से लैस युद्धपोत में 312 कर्मियों की रहने की व्यवस्था की गई है। मझगांव डॉक में बने विशाखापट्टनम का डिजाइन नौसेना के डिजाइन महानिदेशालय ने तैयार किया है। जहाज निर्माण के इस्तेमाल में हुए कठोर स्टील का निर्माण देश में ही किया है, जबकि इससे पहले युद्धपोत में लगने वाले स्टील के लिए भारत को दूसरों पर निर्भर होना पड़ता है। इससे एक तरह से स्वदेशी को भी बल मिला है। एक मीटर लंबाई वाले युद्धपोत पर सभी उपकरण और हथियारों की तैनाती के बाद कुल वजन 7,500 टन हो गया है। महाराष्ट्र विधान परिषद में कांग्रेस के सदस्य रहे शरद रणपिसे के निधन से रिक्त हुई सीट पर उपचुनाव 29 नवंबर को होगा। भारत निर्वाचन आयोग ने इसकी घोषणा की। महाविकास आघाड़ी की ओर से इस उपचुनाव में कांग्रेस अपना उम्मीदवार उतारेगी। महाराष्ट्र विधानसभा में सत्ताधारी महाविकास आघाड़ी के पास स्पष्ट बहुमत है, इसलिए कांग्रेस के प्रत्याशी की जीत की राह आसान मानी जा रही है। हालांकि राजनीति में अंतिम घड़ी तक कुछ भी कहना मुश्किल होता है। वैसे इस उपचुनाव के लिए 9 नवंबर को अधिसूचना जारी होगी। इसके बाद उम्मीदवार 16 नवंबर तक पर्चा दाखिल कर सकेंगे। उम्मीदवारों के नामांकन पत्रों की छानबीन 17 नवंबर को होगी। उम्मीदवारों के पर्चे वापस लेने की आखिरी तारीख 22 नवंबर है, जबकि 29 नवंबर को मतदान होगा। उसी दिन शाम पाँच बजे से मतगणना के बाद चुनाव परिणाम घोषित किए जाएंगे। इस उपचुनाव में निर्वाचित होने वाले सदस्य का कार्यकाल 27 जुलाई 2024 तक होगा।
बता दें कि महाराष्ट्र विधान परिषद में फिलहाल तेरह सीटें रिक्त हैं। इसमें से बारह रिक्त सीटें राज्यपाल कोटे की है, जबकि एक सीट पर उपचुनाव की तारीख का ऐलान हो गया है। इस चुनाव को लेकर कांग्रेस आश्वस्त है। महंगाई में पेट्रोल, डीजल और सिलेंडर के दाम रोज तड़का लगा रहे हैं। आज एलपीजी कमर्शियल सिलेंडर भी महंगा हो गया है, इससे व्यावसायिक स्तर पर भी असर पड़ेगा। इस बीच योग गुरु बाबा रामदेव ने मांग की है कि गौ माता को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाना चाहिए। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम पीठम की ओर से आयोजित गौ महासम्मेलन में उन्होंने ये बात कही। इस बीच राजधानी दिल्ली में डेंगू के खतरनाक रूप से बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने हाई लेवल मीटिंग की। स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ ही दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने डेंगू की रोकथाम पर मंथन किया। इसके अलावा खबर है कि केंद्रीय एजेंसियां सम्मिलित रूप से नक्सलियों को होने वाली फंडिंग की जांच और रोकथाम में जुटेगी। इस अभियान में स्थानीय पुलिस और स्थानीय एजेंसियों की भी प्रमुख भूमिका रहेगी। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने चेतावनी दी है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान तालिबान से परेशान है, महसूस कर रहे हैं, लेकिन अगर विद्रोही समूह भारत की ओर बढ़ता है तो भारत हवाई हमले के लिए तैयार है। देश भर की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। अमेरिका समेत दुनिया भर के देशों में तेल की मांग बढ़ती जा रही है और ये कोरोना पूर्व स्तर के करीब पहुंच गई है। पिछले हफ्ते कच्चा तेल पचासी डॉलर प्रति बैरल के पार चला गया था, जो 2014 के बाद इसका उच्चतम स्तर है। गोल्डमैन सैक्स के मुताबिक अगले साल कच्चे तेल की कीमत 110 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच सकती है। इस बीच पेट्रोल और डीजल की लगातार बढ़ती कीमतों के बीच आज एलपीजी कमर्शियल सिलेंडर भी महंगा हो गया। 19 किलो के सिलेंडर की कीमत आज दो सौ छियासठ रुपए की बढ़ोतरी की गई है। इसके साथ ही दिल्ली में इसकी कीमत अब दो हजार दशमलव पचास रुपए हो गई है। बढ़ी हुई कीमत आज से ही लागू हो गई है। इससे पहले दिल्ली में ये सिलेंडर सत्रह सौ चौंतीस रुपए में मिल रहा था। हालांकि घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया गया है। सरकार ने पिछले हफ्ते संकेत दे दिए थे कि एलपीजी के दाम बढ़ सकते हैं। पेट्रोल और डीजल की कीमत भी रिकॉर्ड स्तर पर है। पिछले छह दिनों से इसकी कीमत में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। दिल्ली में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव उनहत्तर रुपए और डीजल की कीमत अट्ठानवे दशमलव बयालीस रुपए पहुंच गई है। सूत्रों के मुताबिक एलपीजी के मामले में लागत से कम मूल्यों पर बिक्री से होने वाला नुकसान सौ रुपए प्रति सिलेंडर पर पहुंच चुका है। इससे पहले छह अक्टूबर को रसोई गैस सिलेंडर के दाम पंद्रह रुपए बढ़ाए गए थे। योग गुरु बाबा रामदेव ने मांग की है कि गौमाता को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाना चाहिए। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम पीठम की ओर से आयोजित किए गए दो दिवसीय गौ महासम्मेलन में रामदेव ने ये बात कही है। आंध्र प्रदेश के महाटी ऑडिटोरियम में हुए इस समारोह में रामदेव बोले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को एक कानून लाना चाहिए और गाय को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाना चाहिए। पीठम हमेशा से ही गौरक्षा अभियान में आगे रहा है। रामदेव ने गौ महासम्मेलन की तारीफ की और बताया कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने उन्हें टीटीडी के इस कार्यक्रम के बारे में बताया था।
रामदेव ने हिंदू धर्म के प्रचार के लिए टीटीडी की तरफ से चलाए जा रहे कार्यक्रमों की भी तारीफ। उन्होंने TTD chairman Y V Subba Reddy को भी सराहा। बता दें कि कुछ सालों से गाय को राष्ट्रीय पशु का दर्जा देने की मांग और तेज हो गई है। इस साल सितंबर में गायों की हालत को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी बड़ा सुझाव दिया है। हाईकोर्ट ने सुझाव में कहा है कि केंद्र सरकार संसद में बिल लाकर गायों को राष्ट्रीय पशु का दर्जा दे। हर साल मानसून की शुरुआत के साथ दिल्ली में डेंगू का प्रकोप देखा जाता है, जो आमतौर पर सर्दी का मौसम आते ही समाप्त हो जाता है। हालांकि इस वर्ष राजधानी में मामलों में बड़ी वृद्धि देखी जा रही है, जो अब भी जारी है। डेंगू के खतरनाक रूप से बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने हाई लेवल मीटिंग की। इसमें स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ ही दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने भी हिस्सा लिया। मीटिंग के दौरान स्वास्थ्य मंत्री की इस बात पर भी चर्चा हुई कि केंद्र डेंगू मामलों में वृद्धि को रोकने में कैसे आम आदमी पार्टी के नेतृत्व वाली दिल्ली सरकार की मदद कर सकती है। डॉक्टर ने पहले कहा था कि गंभीर बीमारी के उच्च जोखिम से जुड़े सीरोटाइप टू डेंगू वायरस के प्रसार के बावजूद अधिकांश लोगों में गंभीर लक्षण नहीं दिख रहे हैं। डेंगू वायरस बुखार और रक्तस्रावी लक्षणों का कारण बनता है और अधिक गंभीर बीमारियों से जुड़ा होता है। इससे लोगों में परेशानी बढ़ती है। दिल्ली व आसपास के इलाकों में डेंगू के प्रकोप को देखा जा रहा है। अस्पतालों के ओपीडी में मरीजों की लंबी कतार देखी जा रही है। केंद्र सरकार इस स्थिति को देखकर गंभीर है, क्योंकि विशेषज्ञों ने सर्दी में कोरोना संक्रमण के भी रफ्तार बढ़ने की आशंका जताई है। कश्मीर में आतंकी फंडिंग पर नकेल कसने के बाद कई केंद्रीय एजेंसियां मिलकर नक्सलियों को होने वाली फंडिंग की जांच और रोकथाम में जुटेगी। सूत्रों ने कहा कि NIA, ED, CBI, CBDT, CBIC व अन्य सुरक्षा एजेंसियां मिलकर नक्सल फंडिंग पर रोक के साथ नक्सलियों के खात्मे पर समन्वित रणनीति में शामिल होगी। एक अधिकारी ने कहा कि नक्सलियों के खिलाफ इस अभियान में स्थानीय पुलिस और स्थानीय एजेंसियों की भी प्रमुख भूमिका है। केंद्र सरकार राज्यों के साथ मिलकर ही नक्सल के खिलाफ आर-पार की लड़ाई की रणनीति पर काम कर रही है। एजेंसियों की सूचना के मुताबिक फिलहाल नक्सलियों के वित्तीय पोषण का बड़ा स्रोत उगाही है, लेकिन उनको अन्य स्रोतों से मिलने वाली फंडिंग और हवाला नेटवर्क को भी खंगाला जाएगा। सूत्रों ने कहा कि कश्मीर में टेरर मॉनिटरिंग की सक्रियता से ही कश्मीर में जिहादी पाठशालाओं का रहस्य सामने आ रहा है। टेरर मॉनिटरिंग अर्थात टीएमजी में सीबीआई, एनआईए, ईडी, सीबीडीटी और सीबीआईसी शामिल हैं। इन एजेंसियों के समन्वित दृष्टिकोण से, जिसमें जम्मू कश्मीर पुलिस भी शामिल है, आतंकी फंडिंग पर काफी लगाम कसी गई है। यही तरीका है स्थानीय जरूरतों के आधार पर नक्सल इलाकों में भी अपनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान तालिबान से परेशान महसूस कर रहे हैं, लेकिन अगर विद्रोही समूह भारत की ओर बढ़ता है तो भारत हवाई हमले के लिए तैयार है। एक सामाजिक प्रतिनिधि सम्मेलन को संबोधित करते हुए इस दौरान उन्होंने राज्य में अपने राजनीतिक विरोधियों पर हमला बोला।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश शक्तिशाली है और कोई भी देश भारत की ओर आंख उठाने की हिम्मत नहीं कर सकता। इसी क्रम में उन्होंने कहा कि मोहम्मद गौरी के अनुयायी और आक्रमणकारी गाजी को डर है कि अगर सुहेलदेव स्मारक बन गया तो लोग गाजी को भूल जाएंगे और राजनीतिक ब्लैकमेल करने वालों को मिटा देंगे। यही कारण है कि वे परोक्ष रूप से सुहेलदेव के स्मारक का विरोध करते हैं। मगर हम अपने कर्तव्य के प्रति दृढ़ संकल्पित हैं। अपने महानायकों को फिर से क्षितिज में देदीप्यमान बनाएंगे। अन्य प्रतिद्वंदियों पर हमला तेज करते हुए आदित्यनाथ ने कहा कि सपा, बसपा और कांग्रेस का विकास से कोई लेना देना नहीं है। सपा का नाम लिए बिना आदित्यनाथ ने पूछा कि क्या राम भक्तों की हत्या करने वालों में देश के लोगों से माफी मांगने की हिम्मत है? प्रदेश की जनता सभी चेहरों को पहचान चुकी है और विकास की नई तस्वीर भी देख रही है। इटली में समुद्र में डूबे 2000 साल पुराने शहर बाइया की अद्भुत तस्वीरें दुनिया को चकाचौंध कर रही है। एक आलीशान जिंदगी का गवाह बना हजारों साल पुराना शहर अब पर्यटन का केंद्र बनने जा रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका ने अरब सागर में अपने महाविनाशक B one B Lancer bomber के साथ शक्ति प्रदर्शन किया है। अमेरिकी बॉम्बर पांच घंटे तक लगातार उड़ान भरता रहा। उधर प्रधानमंत्री मोदी का पोप फ्रांसिस को भारत आने का निमंत्रण देना भी खासा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद किसी पोप की ये पहली भारत यात्रा होगी। इसी बीच थाईलैंड सरकार ने कहा है कि बैंकॉक में अब पर्यटक पहले की तरह छुट्टियां मना सकेंगे। पिछले अठारह महीनों में ये पहली बार होगा जब विदेशी पर्यटकों को बिना क्वारंटाइन किए एंट्री दी जाएगी। तो टेस्ला चीफ एलन मस्क का कहना है कि अगर संयुक्त राष्ट्र के अधिकारी ये साबित कर दे कि उनके 6 अरब डॉलर से दुनिया की भूख मिट सकती है तो वो अपने शेयर बेचने के लिए तैयार है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। इटली में समुद्र में डूबे 2000 साल पुराने शहर बाइया की अद्भुत तस्वीरें अब दुनिया के सामने आई हैं। इन तस्वीरों में बाइया शहर की आलीशान जिंदगी नजर आ रही है। ज्वालामुखी विस्फोट की वजह से इस आलीशान शहर का कुछ हिस्सा समुद्र में डूब गया था। अभी अटलांटिस शहर समुद्र के अंदर लोगों के आकर्षण का केंद्र बन गया है। पर्यटक इस शहर के अवशेषों को गाइड की मदद से देख सकते हैं। यहीं पर सीनेटर पीसो का घर भी है। पर्यटक उस शानदार फर्श को भी देख सकते हैं जहां पर लगातार पार्टियां चलती रहती थी। यहीं पर एक स्पा भी था। इस शहर में कई संगमरमर की मूर्तियां भी मिली हैं। इन्हीं मूर्तियों को देखकर इटली के तानाशाह मुसोलिनी ने यहां से पानी निकालने का भी सुझाव दिया था ताकि अन्य खजाने को भी निकाला जा सके। सबसे पहले 1940 के दशक में इटली के एयरफोर्स पायलट रायमोंडो ने इस स्थान की पहचान की थी और इसे विचित्र भूतिया कस्बा करार दिया था। बाइया शहर इटली के नेपल्स शहर के पास स्थित था। प्राचीन रोमन काल में इस शहर को आधुनिक मोंटे कार्लो की तरह का दर्जा हासिल था। समुद्र के नीचे दिख रहे बाइया के खजाने को देखकर विशेषज्ञ ये अनुमान लगा रहे हैं कि ये धनी लोगों का कस्बा था, जहां धनी और शक्तिशाली लोग कई दिनों तक पार्टी करने के लिए आते थे। अमेरिका ने अरब सागर में अपने महाविनाशक B one B Lancer bomber के साथ शक्ति प्रदर्शन किया है। इस अमेरिकी बॉम्बर ने हिंद महासागर में स्थित ब्रिटिश नौसैनिक अड्डे डियागो गार्सिया से उड़ान भरी और पांच घंटे तक लगातार उड़ान भरता रहा।
इस दौरान बी वन बी बॉम्बर ने अरब सागर, अदन की खाड़ी, फारस की खाड़ी, ओमान की खाड़ी, स्वेज नहर, लाल सागर के ऊपर से उड़ान भरी। अमेरिकी बॉम्बर के शक्ति प्रदर्शन के दौरान बहरीन, मिस्र, इजरायल और सऊदी अरब की वायुसेना के फाइटर जेट साथ नजर आए। इनमें से ज्यादातर देशों के साथ ईरान का तनाव काफी बढ़ा हुआ है। यही नहीं, ईरान और अमेरिका में भी बयानबाजी काफी तेज हो गई है। इस शक्ति प्रदर्शन के बाद अमेरिकी बॉम्बर वापस डियागो गार्सिया लौट आया। इस उड़ान के दौरान अमेरिकी बॉम्बर के साथ इजरायल के एफ फिफ्टीन बाज फाइटर जेट नजर आए। अमेरिका ने डियागो गार्सिया में अपने बी वन बी बॉम्बर की तैनाती करके खुद को इस स्थिति में ला दिया है कि वह पूरे पश्चिम एशिया, अफ्रीका और पश्चिमी प्रशांत महासागर में कहीं भी कार्रवाई या प्रशिक्षण मिशन को अंजाम दे सकता है। प्रधानमंत्री मोदी का पोप फ्रांसिस को भारत आने का निमंत्रण देना भी खासा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। न केवल इसीलिए कि ये 1999 के बाद किसी पोप की पहली भारत यात्रा होगी, बल्कि इसलिए भी कि पिछले वर्षों में ऐसी कोशिश नाकाम हो चुकी है। पोप फ्रांसिस समय-समय पर भारत आने की अपनी इच्छा जाहिर करते रहे हैं। खासकर 2016 में इसकी संभावना काफी मजबूत मानी जाने लगी थी, जब उनकी साउथ एशियन देशों की यात्रा की योजना बन रही थी। अगले साल 2017 में वह बांग्लादेश और म्यांमार यात्रा पर तो आए, लेकिन कुछ वजहों से उनकी भारत यात्रा का योग नहीं बन सका। कहीं न कहीं इसे दोनों पक्षों के बीच आई दूरी का सबूत माना जाने लगा था। अब पोप के भारत आने की संभावना काफी बढ़ गई है। दोनों पक्षों के बीच बढ़ती करीबी अल्पसंख्यकों, खासकर ईसाई मिशनरियों के खिलाफ देश में बढ़ती कथित असहिष्णुता संबंधी आरोपों की भी कट होगी। भले ही ये आरोप बढ़ चढ़ाकर लगाए जा रहे हों, लेकिन वैश्विक जनमत पर इनका कुछ न कुछ प्रभाव पड़ता ही है, जिससे भारत की अंतर्राष्ट्रीय छवि के भी प्रभावित होने का खतरा है। चूंकि ये आरोप धर्मांतर संबंधी बहस से भी जुड़े हैं, जिसका एक छोर उन हिंदुत्ववादी संगठनों तक जाता है जो सत्तारूढ़ पक्ष के करीबी माने जाते हैं। विदेशी पर्यटकों के लिए थाईलैंड सरकार ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। बैंकॉक में अब पर्यटक पहले की तरह छुट्टियां मना सकेंगे। पिछले अठारह महीनों में ये पहली बार होगा जब विदेशी पर्यटकों को बिना क्वारंटाइन किए एंट्री दी जाएगी। हालाँकि पर्यटकों को कोविड 19 टीका लगा होना अनिवार्य होगा, लेकिन उन्हें देश में एंट्री लेने के बाद कोरोना वायरस के लिए किसी भी प्रकार के अवरोध से नहीं गुजरना पड़ेगा। थाईलैंड एशिया प्रशांत के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। अक्सर यहाँ पर सैकड़ों पर्यटक छुट्टियां मनाने आते हैं। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के कारण पिछले अठारह महीनों से थाईलैंड में सख्त महामारी प्रवेश नियम लागू किए गए थे। इसका थाईलैंड की अर्थव्यवस्था पर भारी असर पड़ा है, जिसे पुनर्जीवित करने के लिए थाईलैंड सरकार ने संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन सहित 60 से अधिक देशों के पर्यटकों को अनुमति दे दी है। नए नियमों के मुताबिक पर्यटकों को पहला दिन एक होटल में बिताना होगा। इसके साथ ही देश के बाकी हिस्सों में स्वतंत्र रूप से यात्रा करने के लिए सक्षम होने से पहले कोरोना की निगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी। इसके पहले थाई अधिकारियों ने जुलाई में फुकेट के रिजॉर्ट द्वीप को फिर से खोलने के साथ ही साथ पानी का भी परीक्षण किया था।
दुनिया से भूखमरी को मिटाने के लिए दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति आगे आए हैं। टेस्ला चीफ एलन मस्क का कहना है कि अगर संयुक्त राष्ट्र के अधिकारी ये साबित कर दे कि उनके 6 अरब डॉलर से दुनिया की भूख मिट सकती है तो वह अपने शेयर बेचने के लिए तैयार है। हालांकि संयुक्त राष्ट्र के अधिकारियों को ये बताना होगा कि वे इस रकम को दुनिया की भूख मिटाने के लिए किस तरह खर्च करने वाले हैं। उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र को अपने खर्च को सार्वजनिक करना चाहिए, जिससे लोगों को पता चल सके कि पैसे कैसे खर्च किए जाते हैं। बता दें कि संयुक्त राष्ट्र के विश्व खाद्य कार्यक्रम के निदेशक डेविड बेस्ली ने एक साक्षात्कार में कहा था कि टेस्ला चीफ की कुल दौलत का केवल दो प्रतिशत पैसा दुनिया की भूख मिटा सकता है। एलन मस्क की दौलत 300 अरब डॉलर से ज्यादा है और वह दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में शुमार है। पिछले सप्ताह उनकी नेटवर्थ में भारी उछाल आया था, जिसके बाद उनकी कुल संपत्ति 311 बिलियन डॉलर पहुंच गई है। इतनी ज्यादा नेटवर्थ पर पहुंचने वाले वह दुनिया के पहले व्यक्ति हैं। वहीं जेफ बेजोस एक अरब डॉलर के मालिक हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।